IPC Indian penal code के चैप्टर टू में हम पहुँच चुके हैं। चैप्टर टू में सेक्शन सिक्स से लेकर 52 सेक्शन तक है। IPC के सेक्शन सिक्स में किए गए अपराध को बताया गया है। कई बार क्या होता है कि जब भी कोई अपराध होता है तो उस अपराध को तो हम मानेंगे कि ये ऑफेंस है, बट कुछ कंडीशन में वह अपराध जो करता है, लेकिन कुछ अपराधियों को इसकी सज़ा की माफ़ी दी जाएगी या उसे सज़ा नहीं दी जाएगी। ऐसे कौन से कंडीशंस हैं? लाइक अगर किसी भी पर्सन की एज सात साल से कम है, लाइक वो एक छोटा बच्चा है, तो उसे अपराध तो किया है बट उसे सज़ा टर्म्स एंड कंडीशन के हिसाब से दी जाएगी। एंड सेकंड है, अगर किसी भी पर्सन की दिमागी हालत ठीक नहीं है, लाइक वो बीमार है, वह सोचने समझने की शक्ति नहीं है, वो डिसीज़न नहीं ले सकता, भूल से हुई है या उसकी दिमागी हालत ठीक नहीं है डिसीज़न के मामले में, तो उस कंडीशन में भी जो अपराध हुआ है उसे अपराध तो माना जाएगा बट अपराधी को सज़ा नहीं होगी। यही बताया गया है सेक्शन सिक्स में।
Indian penal code section seven में ये बताया गया है, अगर किसी वर्ड को एक्सप्लेन किया गया है IPC के फर्स्ट पार्ट में, लाइक इसी चैप्टर में जो चैप्टर टू है उसमें बहुत सारे वर्ड्स को, बहुत सारे वर्ड्स के मीनिंग को एक्सप्लेन किया गया है। इस वर्ड को एक्सप्लेन करते समय अगर एक पार्ट में किसी भी वर्ड को एक्सप्लेन किया गया है, लाइक अगर ही का मीनिंग अगर बताया गया है तो वो पूरे IPC के पूरे चैप्टर, IPC के पूरे सेक्शन और IPC के पूरे पार्ट में सेम रहेगा। उसका मीनिंग ना चेंज होगा ना कोई चेंज कर सकता है। अगर कोई भी वर्ड का मीनिंग चेंज होगा तो वो IPC के पूरे पार्ट में चेंज होगा। IPC Indian penal code section eight में जेंडर को बताया गया है, लाइक जेंडर के डेफिनेशन को बताया गया है। अगर हम नॉर्मल वर्ड में ग्रामर पढ़ते हैं, नाउन पढ़ते हैं, तो हम ही का यूज़ पुरुष के लिए यूज़ करते हैं। लाइक कोई भी अगर वर्ड हम यूज़ करते हैं तो वहाँ अगर ही लग जाता है, ही वर्ड का यूज़ किया जाता है, ही वर्ड होता है तो उसे पुरुष के लिए डिफाइन किया जाता है ऑफ नॉर्मल। बट IPC के सेक्शन सेवन में ये डेफिनेशन दिया गया है और IPC पूरे चैप्टर, पूरे सेक्शन, पूरे जितने भी आपको डेफिनेशन होंगे वहाँ ही का यूज़ मेल एंड फीमेल दोनों के लिए यूज़ किया जाएगा। लाइक मैन और वुमेन दोनों के लिए यूज़ किया जाएगा। ही अटेम्प्ट टू मर्डर ऐसा कुछ लिखा हुआ है तो उस जगह पर वह मेल ही नहीं है, वहाँ फीमेल भी हो सकती है। मतलब वहाँ जेंडर वाइज उन्हें अलग नहीं किया जा सकता एक वर्ड से। लाइक ही का वर्ड मतलब होता है मेल या फीमेल दोनों हो सकते हैं, वो कोई भी पर्सन हो सकता। सेक्शन 10 के according man and women word को डेफिनेशन दिया गया है, एक्सप्लेन किया गया है। अगर किसी भी जगह नॉर्मल पर्सन अगर इसे यूज़ करते हैं मैन और वुमेन, अगर कोई भी मैन का यूज़ वर्ड का यूज़ करता है पुल्लिंग के लिए तो उस पर्सन के लिए यूज़ करता है जिसकी एज 18 से ज़्यादा होती है, जो उससे ज़्यादा होते हैं, बहुत ज़्यादा ओल्ड होते हैं, तो उनके लिए यूज़ किया जाता है। अगर 18 से कम है तो चाइल्ड यूज़ किया जाता है या बॉय का यूज़ किया जाता है, बॉय वर्ड का यूज़ किया जाता है। But Indian penal code IPC section 10 में बताया गया है अगर मैन वर्ड का यूज़ किया जा रहा है तो वो 18 से ज़्यादा हो या उससे भी कम हो, हर जगह अगर वो पुरुष है, वो मैन है तो मैन वर्ड का यूज़ किया जाएगा। अगर किसी बच्चे की एज 5 साल भी है तो उसके लिए मैन वर्ड का यूज़ किया जाएगा। अगर इसी को हम फीमेल के लिए यूज़ करते हैं, वुमेन के लिए यूज़ करते हैं तो सेम होगा। Indian penal code section 11 के अकॉर्डिंग पर्सन या व्यक्ति, द व्यक्ति और जो भी व्यक्ति होते हैं उनके लिए पर्सन का यूज़ किया जाता है ऑफ नॉर्मल जो हम यूज़ करते हैं। बट Indian penal code जो हम IPC पढ़ते हैं तो हम पर्सन के लिए ओनली यूज़ नहीं करते। अगर किसी भी जगह कोई कंपनी भी होती है जिसमें ग्रुप ऑफ पर्सन वर्क करते हैं और कंपनी होती है एक, तो वहाँ भी पर्सन का यूज़ किया जाता है या एसोसिएशन पर्सन वर्ड का यूज़ किया जाता है। लाइक अगर कंपनी नहीं यूज़ करेंगे तो एसोसिएशन पर्सन जिसमें ग्रुप ऑफ पर्सन वर्क करते हैं और एक्सप्लेन करने के लिए पर्सन का यूज़ किया जाता है। तो पर्सन एक व्यक्ति ही नहीं, वो कई बार वो एक कंपनी भी हो सकती है। Indian penal code section 12 के अकॉर्डिंग जब पब्लिक वर्ड यूज़ करते हैं बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं तो वहाँ पब्लिक कहा जाता है। तो अगर IPC के सेक्शन को समझे, IPC के सेक्शन में यह एक्सप्लेन किया गया है अगर कहीं भी पब्लिक वर्ड का यूज़ किया जाता है तो एक समुदाय को रिप्रेजेंट करते हैं, समुदाय या किसी भी एक ग्रुप ऑफ कम्युनिटी को, किसी कम्युनिटी को या पर्टिकुलर ग्रुप को डिफाइन करते हैं या बताते हैं कि इस तरीके से है। किसी भी ग्रुप ऑफ कम्युनिटी या ग्रुप ऑफ पार्टी के बारे में बताया जाता है जो पर्टिकुलर एक ग्रुप को डिफाइन करने के लिए इस वर्ड का यूज़ किया जाता है ऑफ पब्लिक। जब किसी भी समुदाय के या पब्लिक वर्ड यूज़ किया जाता है तो एक समुदाय के लिए पब्लिक वर्ड यूज़ किया जाता है IPC के लिए।
IPC के सेक्शन 13 में क्वीन वर्ड को डेफिनेशन दिया गया है, जिसे हम हिंदी में रानी कहते हैं।
इसे आदेश द्वारा पूरी तरीके से रद्द कर दिया गया है, निष्कासित कर दिया गया है और यह निष्कासित करने का आदेश 1950 को दिया गया था और यह सेक्शन कैंसिल हो चुका है।
Indian penal code section 14 के अकॉर्डिंग सर्विस और गवर्नमेंट, जिसे हम एक्सप्लेन करते हैं कि सर्विस ऑफ गवर्नमेंट जो एक नॉर्मल तरीके के सर्विस प्रोवाइड करते हैं गवर्नमेंट के लिए, हम उसे ही समझते हैं। बट IPC के सेक्शन में इसे एक्सप्लेन करने के लिए किसी भी ऑफिसर के लिए जो गवर्नमेंट द्वारा अपॉइंट किया जाता है, अगर भारत के भीतर किसी भी गवर्नमेंट ऑफिसर को अपॉइंट किया जाता है, वो गवर्नमेंट के वर्क करते हैं एंड गवर्नमेंट के जितने भी वर्क है वो लगातार एक ही तरीके से करते आ रहे हैं और लगातार उसी पद में विराजमान हैं, तो उन्हें ऑफिसर जो भी उस सर्विस को सर्विस को दे रहे हैं, जो अपॉइंट किया गया है और गवर्नमेंट की तरफ से, या एम्प्लॉयड हो गए जो गवर्नमेंट के द्वारा एक एम्प्लॉयड को अपॉइंट किया जाता है, ये सारी जगहों पर ऑफ सर्विस ऑफ गवर्नमेंट का यूज़ किया जाता है, सर्विस और गवर्नमेंट वर्ड का यूज़ किया जाता है। अगर किसी भी जगह
IPC के सेक्शन 50 में क्या बताया गया है? IPC के सेक्शन 50 को पूरी तरीके से रद्द कर दिया गया है। विधि अनुकूल आदेश द्वारा इसे पूरी तरीके से निष्कासित या रद्द कर दिया गया है। जो रद्द करने की डेट है वह है 1937 को इसे पूरी तरीके से रद्द कर दिया। IPC के सेक्शन 16 में क्या बताया गया है? इसे भी भारतीय विधि अनुकूल आदेश द्वारा पूरी तरीके से निष्कासित या रद्द कर दिया गया है। इसे रद्द करने की डेट 1937 को इसे पूरी तरीके से रद्द कर दिया गया था।
IPC Indian penal code section 17 के अकॉर्डिंग गवर्नमेंट या सरकार, जो ये वर्ड है, ये दोनों वर्ड जिसे हम हिंदी में सरकार कहते हैं और इंग्लिश में गवर्नमेंट कहते हैं, इन दोनों वर्ड का यूज़ किया जाता है। तो जब भी ये सरकार वर्ड का यूज़ किया जाता है तो केंद्रीय सरकार या किसी राज्य के सरकार के बारे में ये डिफाइन करता है। यह गवर्नमेंट वर्ड का यूज़ किया जाता है तो IPC के सेक्शन में इस वर्ड का use country government, central government या स्टेट गवर्नमेंट के बारे में बताया जाता है। IPC section 18 के अकॉर्डिंग इंडिया या भारत, हिंदी में हम इसे भारत कहते हैं और इंग्लिश में इसे हम इंडिया कहते हैं। जम्मू कश्मीर को छोड़कर ये पूरे जगहों को भारत के कैटेगरी में लाया जाता है, भारत में ही इंक्लूड किया जाता है।
IPC के सेक्शन 90 में क्या बताया गया है? न्यायाधीश, जिसे हम जज कहते हैं इंग्लिश में, इसमें बताया गया है कि जो जज है उस व्यक्ति को नहीं बोला जाएगा जो ओनली पोस्ट पर विराजमान होंगे। इसमें अलग डेफिनेशन बताया गया है कि किन्हें और जज कहा जा सकता है। लॉ के द्वारा अगर कोई भी जजमेंट के लिए किसी भी सिविल या क्रिमिनल केस के लिए या कोई भी ऐसे जजमेंट या ऐसे फैसले सुनाए जाते हैं जो अपील नहीं किए गए हों, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट को लेकर ही नहीं किए गए हों, अन्य हो, या कोई भी ऐसे जजमेंट दे सके जो किसी भी ऑफेंस या अदर पार्टी को कंफर्म कर दे कि यह हम जो जज बोल रहे हैं या या कंफर्म कर दे या ऐसे जजमेंट जो किसी भी पर्सन के लिए या किसी भी वह जो भी फैसला सुना रहे हैं वह कंफर्म कर दे कि उनके लिए सही होगा। लाइक फर्स्ट है कलेक्टर जज, सेकंड है मजिस्ट्रेट जज। IPC के सेक्शन 20 में बताया गया है कोर्ट ऑफ जस्टिस, जिसे न्यायालय कहा जाता है। जो भी न्यायाधीश के साथ में कार्यरत होंगे, उनके साथ में बिल बनाना, उनके साथ जज के साथ में बिल बनाना, कार्य करना या समूह में कार्य करना या उनके डॉक्यूमेंट संभालना, रिजल्ट निकालना, यह जो भी काम होंगे, उनके साथ में जो भी समूह होंगे, उनके साथ जजमेंट के लिए जो भी कार्य करेंगे और जिस स्थान पर करेंगे उसे हम कोर्ट ऑफ जस्टिस कह सकते हैं।